हेलो दोस्तों, Raj Halwai recipes में आप सभी का स्वागत है। अगर हमारे चैनल पे आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए। चलिए हम शुरू करते हैं।
ओ हेलो दोस्तों, Raj Halwai Recipe में आज हम बनाएँगे सफ़ेद वाले Rasgulle, जिसको छेना भी कहते हैं। बिल्कुल सफ़ेद रंग का आज हम छेना बना के दिखाएँगे Rasgulle सफ़ेद वाले। तो इसके लिए हमने 40 किलो दूध लिया है। ये ड्राम में हमारा 40 किलो, थोड़ी बड़ी क्वांटिटी में हम आप, आपको बना के दिखाएँगे कि 40 किलो दूध के Rasgulle कितना बनते हैं, ये भी बताएँगे। तो उसके लिए हमने ये खोए वाले मशीन ऑन कर दिया है। इस, इसमें हम दूध उबाला दे देंगे। तो 40 किलो दूध हमने ऐड कर दिया है और दूध हमारा गर्म हो चुका है, उबाला आने वाला है, ये उबल चुका है। अब इसको हम छान लेंगे। ये छाननी से टप में छान देंगे। इस टप में हम 40 किलो दूध हम छान देते हैं। ये 40 किलो दूध हमने छान दिया है। बड़े पतीले में हमने पानी लगाकर और ठंडा होने के लिए टप रख दिया है। उसके बाद में ये बट्ठल हमारा है। बट्ठल में हमने 5 किलो पानी ऐड किया है और ये बोतल में हम जो दिखा रहे हैं पनीर मसाला है, इसमें हम 100 ग्राम ऐड करेंगे। 100 ग्राम पनीर मसाला ऐड करेंगे। ये गैस पे रखा हुआ पानी है। हमारा दूध थोड़ा ज़्यादा ठंडा हो गया, इसलिए हम पानी को गर्म कर लेते हैं। पानी, दूध हमारा गर्म है लेकिन कुछ ज़्यादा गर्म ठंडा हो गया है, इसलिए हम पानी गर्म कर लिए हैं। इसमें मसाला हमने 100 ग्राम ऐड किया है और थोड़ा-थोड़ा ऐड करके हम दूध को हिलाते रहेंगे। मसाला इकट्ठा नहीं डालना चाहिए, थोड़ा-थोड़ा डाल के फाड़ना चाहिए। जब ये फट जाए दूध तो हम मसाला डालना बंद कर देते हैं। तो दूध हमारा फट चुका है। उसके बाद में 10 मिनट के लिए हमने छोड़ दिया है। ये हरा सा पानी ऊपर आ जाता है। ऊपर से मलमल का कपड़ा हमने टप के ऊपर लगा के और ये पानी जो है सारा हम ऊपर से ही निकाल देते हैं। ये सारा पानी जो है हरा वाला हम बिल्कुल ऊपर से निकाल देंगे। उसके बाद में जो है टोकरे में मलमल का कपड़ा लगाकर हम सारा पनीर छान लेंगे इसमें। तो ये हमारा 40 किलो दूध का पनीर है, दो बैच में हमें करना पड़ेगा। तो आधा तो हम पनीर डाल दिए हैं, आधा अभी हमारा टप में है। दोनों तरफ से हम मलमल के कपड़े को गांठ लगा देते हैं और टोकरा उल्टा करके थोड़ा सा हम निचोड़ लेते हैं इस तरह।
तो इस तरह हम भी निचोड़ लेते हैं। उसके बाद में हम यहाँ हमारे पास मोटी सी टूटी लगी है, इसके ऊपर हम टांग देंगे तो ये बढ़िया से और निचोड़ जाता है। ये देखिए टूटी से हम टूटी के ऊपर टांग देते हैं और अच्छी तरह हम ये निचोड़ लेते हैं। इस तरह भी अच्छी तरह हम निचोड़ लेंगे। इस तरह सारा पानी हम जो है निकाल लेते हैं। उसके बाद पानी हमारा जो है छेने का पानी निकल चुका है। एक ट्रे में हमने ये ला के पलट दिया है। अब इसको अच्छी तरह मैश कर देंगे। सारा पानी निकल चुका है। अभी हमारा एक बैच और आएगा। आधा हमारा पनीर अभी आया हुआ है, आधा मैश कर लेंगे और दूसरा हमारा बैच जो निचोड़ रहे हैं। तो इसको हम अच्छी तरह मैश कर लिए। ये सॉफ्ट पनीर होता है, बहुत सॉफ्ट फाड़ना पड़ता है रसगुल्ले वास्ते कि हाथ से मैश करते तुरंत ये प्लेन हो जाता है। अगर दूध ज़्यादा गर्म फाड़ दोगे या मसाला ज़्यादा लग जाएगा तो दूध में दाने, ये जो पनीर में है हमारा दाने पड़ जाते हैं और टाइट हो जाते हैं दाने, तो ये मैश भी नहीं होते हैं। इसलिए बहुत ध्यान से ये सॉफ्ट पनीर बनाना पड़ता है। पनीर बनाने में ही तारीफ़ ही होती है रसगुल्ले की। अगर पनीर अच्छा बना है तो रसगुल्ले बढ़िया साफ़ सुथरे और फुलावट अच्छी पकड़ेंगे। अगर पनीर बढ़िया नहीं बनाया तो सही रसगुल्ले नहीं बनेंगे। तो ये इसको दो, दूसरा बैच हमारा भी ये पनीर वाला आ गया है। इसको भी अच्छी तरह हम मैश कर देंगे, सारा अच्छे, अच्छी तरह मैश करके इकट्ठा हम कर लेंगे। तो ये हमारा लगभग आठ किलो पनीर हो, चालीस किलो दूध का हमारे यहाँ आठ किलो पनीर निकल जाता है। बिल्कुल सॉफ्ट पनीर है, इसको हाथ हाथ से बिल्कुल ऐसे थोड़ा सा ही मैश करना पड़ता है, बिल्कुल ये प्लेन हो जाता है। पनीर कोई कारीगर आदमी फाड़ता है तभी बढ़िया बनता है, नहीं तो अनजान आदमी से पनीर बढ़िया नहीं बनता है। और पनीर बढ़िया नहीं बनेगा तो रसगुल्ले भी बढ़िया नहीं बनेंगे। तो इसलिए हम बिल्कुल सॉफ्ट पनीर बनाते हैं। और इसमें हमने 160 ग्राम घी ऐड किया है। इसको 60 ग्राम हमने एक किलो पनीर में हम 20 ग्राम घी डालते हैं। तो ये हमारा जो है 8 किलो पनीर है। 160 ग्राम हमने जो है घी ऐड किया है इसमें और अच्छी तरह मिक्स कर दिया है इसमें, मैश करके हमने मिक्स कर दिया घी को। अभी यहाँ पनीर हम बिल्कुल छोड़ देंगे, थोड़ी देर ये पड़ा रहेगा और ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा। उसके बाद हम शुगर अपनी चाशनी बनाते हैं। तो ये कढ़ाई खाली है, हमने भट्टी ऑन कर दिया है, इसमें हम पानी डालेंगे। 25 किलो हमने पानी ऐड किया है और ये 50 किलो की बोरी हमने इसमें ऐड कर दिया है। शुगर के पास आधा हमने पानी ऐड किया है। अब इसकी चाशनी बना लेंगे।
शुगर के आधा पानी ऐड करने से चाशनी हमारी बिल्कुल कंप्लीट बन जाती है, रसगुल्ले हो या गुलाब जामुन हो। लेकिन पतली चाशनी बनाने के लिए हमें अलग पतली चाशनी बनानी पड़ती है। इसी को हम पतली अलग भी बनाते हैं। तो हमारे रसगुल्ले के लिए भी और गुलाब जामुन के लिए भी अलग अलग चाशनियाँ हमारी ज़्यादा ज़्यादा क्वांटिटी में बनाने के लिए हमें दो तरह की चाशनी बनानी पड़ती है। तो पहले इसको हम हिलाते रहेंगे, भट्टी का फ्लेम तेज़ कर दिया है, उबाला आ गया है, हमारी जो चाशनी है उबल चुकी है। अब इसकी हम मैल मैल जो हमारे चाशनी के ऊपर मैल आ गया है, इसकी मैल सारी उठा देंगे, हम निकाल देंगे। ये कचरा जो है ये बिल्कुल निकाल देंगे, साफ़ कर लेंगे अपनी चाशनी को। इस तरह हम चाशनी को सफ़ाई से बिल्कुल सफ़ाई कर लेंगे। ये हमारी चाशनी बिल्कुल साफ़ हो गई है, उबलती है। अब ये हमारी दूसरी कढ़ाई है जिसमें हम पानी ऐड करेंगे दो जग, मतलब पाँच किलो पानी हम ऐड करेंगे। ये जग में हमारा ढाई किलो पानी आता है, दो जग हमने पानी ऐड किया है। अब ये पानी को हम उबाला दे देंगे, पानी हमारे उबलता रहेगा, इसमें हम चाशनी भी डालेंगे। लेकिन अभी हम अब दूसरी चाशनी जो है, इसमें हमने जो चाशनी उबल रही है हाइड्रो हाइड्रो लगाएँगे। दुकान पे हाइड्रो लगाना ज़रूरी होता है, हमें सफ़ेद रंग के रसगुल्ले बनाने होते हैं, बिल्कुल सफ़ेद बनाना होता है। आपको घर में बनाना हो तो हाइड्रो की कोई ज़रूरत नहीं, आप घर में जो बनाने वाले हैं वो हाइड्रो ना लगाएँ, ये केमिकल होता है। उसके बाद में हमने इसमें जो दो जग पानी ऐड किया था कढ़ाई में, इसमें हमने चार जग जो है शुगर है चाशनी ऐड कर देंगे, जो चाशनी हमारी उबल रही है। अब ये हमारी जो चाशनी है दूसरे कढ़ाई वाली, ये हम जो इसमें चार जग ऐड किया है, ये हमारी पतली हो गई क्योंकि हमने दो जग पानी पहले भी डाला है। अब ये उसके बाद में जो और चाशनी हमारी है ज़्यादा बची हुई है, ये टप में निकाल देंगे जिसमें हम रसगुल्ले निकाल के रखेंगे। तो इसमें आधा टप निकाल दे। अभी चाशनी हमारी जो है कढ़ाई में आधा बची है। अब जो टप वाला हमने चाशनी निकाला है, इसमें से हम निकाल के पकाते भी रहते हैं। और ये जो हमारी पतली वाली चाशनी है उबल रही है, इसमें हम रसगुल्ले निकालेंगे। उसके बाद में हम थोड़ा थोड़ा पनीर का अपना मसाला लगाएँगे। ये दो किलो पनीर हम पहले रस लगाएँगे, दो किलो पनीर का हम मसाला लगाएँगे, जिससे हाँ हर आदमी जल्दी समझ जाता है। ज़्यादा लगाने से लोग समझ कम पाते हैं, इसलिए हम दो किलो पनीर का पहले लगाते हैं। हमारा पनीर आठ किलो है, हम चार बैच में बनाएँगे इसको। तो पहले हम एक बैच दो किलो का हम मसाला लगाते हैं।
तो उसके लिए ये हमने जो है मीठा सोडा पहले लगाया है। ये मीठा सोडा हमारा एक ग्राम के हिसाब से लगता है दो किलो पनीर में। एक ग्राम मीठा सोडा हमने लगाना है। उसके बाद में दो चम्मच हमने बेकिंग पाउडर लगाना है। ये हमारा दो चम्मच बेकिंग पाउडर लगाएँगे इसमें तो एक चम्मच हमने लगा दिया, दूसरा भी हमारा आने वाला है बेकिंग पाउडर का, ये दो चम्मच हमने बेकिंग पाउडर लगा दिया। उसके बाद में इसमें हम थोड़ा सा पानी लगाएँगे, ऊपर से मसाले में पानी डालेंगे। इसमें हम पानी डाल लेंगे अभी। तो ये हम चमचे से थोड़ा थोड़ा पानी डाल देते हैं। तो ये अब हम मसाला बिल्कुल मिक्स कर लेंगे। ये बेकिंग पाउडर और मीठा सोडा हमने लगा दिया। अब मसाला जो है हम अपने छेने में मिक्स कर लेंगे, अच्छी तरह मिक्स हो जाए। उसके बाद में इसमें ये देखिए, ये हमारा 200 ग्राम अरारोट है और 40 ग्राम सूजी है, ये इसमें हम ऐड कर देंगे। एक किलो पनीर में हम 20 ग्राम सूजी लगा
और 100 ग्राम अरारोट लगाते हैं। उसके बाद इसको अच्छी तरह हम मैश कर देंगे। अच्छी तरह इसमें जो है अरारोट और सूजी हम बिल्कुल मिक्स कर देंगे। अच्छी तरह हमने मिक्स कर लिया है। दो किलो पनीर का मसाला ये हमारा अच्छी तरह लग चुका है। अब इसकी हम गोली पहले हम थोड़ा सा लंबा रोल जा बना के इसको तोड़ लेते हैं, छोटे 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 पीस में तोड़ लेते हैं, जितना सेब में हमें रसगुल्ले बनाने हैं। ये हमने चार पीस तोड़ लिया है। गोली दो अच्छी तरह जो है मैश करके हमने गोली बना दिया है। बिल्कुल इसमें क्रैकिंग वगैरह बिल्कुल नहीं होना चाहिए, बिल्कुल राउंड मार के गोली करना चाहिए, बिल्कुल साफ़ सुथरा गोली होना चाहिए। बिल्कुल साफ़ सुथरा हमने दो गोलियाँ कर दिया, दूसरा भी हमने करके दिखाते हैं। ये पंद्रह पंद्रह ग्राम की गोलियाँ होती हैं और ये फूल के काफ़ी चालीस पचास ग्राम की, चालीस वालीस ग्राम की बन जाती है एक रसगुल्ला। तो ये हमने दो गोलियाँ और बना दिया। तो बिल्कुल ये हमने शेप में बना दिया, बिल्कुल साफ़ सुथरी गोली बना दी है। अब ये देखिए हम दो किलो पनीर का बिल्कुल गोलियाँ बना के हमने तैयार कर लिया है। चाशनी हमारी भट्टी का फ्लेम तेज़ कर दिया है, चाशनी हमारी उबल रही है। अब हम इसमें रीठे भिगो के रखते हैं पहले से पानी में, गर्म पानी में, और इसमें हम रीठे का पानी लगाएंगे।
उबाला आ चुका है, झग बन गया है, झग से हमारा जो कढ़ाई है भर गया है, हमने गोलियाँ ऐड कर दिया। सारी गोलियाँ हमने कढ़ाई में ऐड कर दिया। अब ये देखिए, बिल्कुल ये हमारी गोलियाँ फूल फूल के ये देखिए ऊपर आ रही हैं, बिल्कुल ये अच्छी तरह फूल रही हैं। दो मिनट के बाद ये सारी गोलियाँ फूलने लगती हैं चाशनी में। अच्छी तरह ये देखिए सारी जो है ऊपर आ रही है फूल फूल के। एक बार ये फूल फूल के ऊपर आती हैं, दोबारा ये जब ज़्यादा फूल जाती हैं तो ये धीरे धीरे अपने चाशनी में अंदर चली जाती हैं। चाशनी अब्जॉर्ब करने लगती है और अब्जॉर्ब करते करते ये बैठ जाती है, अंदर बैठ जाती है। अब ये हमको 10 मिनट हो चुके हैं थोड़ा थोड़ा पानी लगाना स्टार्ट करते हैं कि 10 मिनट हमारे रसगुल्ले पकने, पकते हो चुका है। अब ये देखिए हमारे रसगुल्ले कितना बढ़िया सफ़ेद रंग के बने हैं और बढ़िया दिए अच्छी तरह गोल गोल से हमारे रसगुल्ले कितना बढ़िया बन चुके हैं। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे। ये देखिए आधा से ज़्यादा नहीं डूबा है, अभी आधा से कम डूबा है। अब हमारे रसगुल्ले तो पके हुए हैं, लेकिन इसमें भी पानी की ज़रूरत है। इसको उबाला दे दे के थोड़ा थोड़ा हम पानी ऐड करेंगे। ये हमारे जो डोरी लिए हैं, इसमें आधा किलो पानी आता है 500 ग्राम 600 ग्राम पानी आ जाता है। जब फुल भर के लगाएँगे तो 600 ग्राम पानी आ जाता है। और इसे हम उबाला चढ़ा चढ़ा के और हम दोबारा पानी लगाते रहते हैं। तो ये देखिए हम बिल्कुल पानी लगाते रहते हैं। पानी की जगह पे आप चाशनी जो हमने टप में बना के रखा है वो भी ज़रूरत हो लगा सकते हो। अगर रसगुल्ले आपके कभी ज़्यादा खस्ता होते हैं तो आप चाशनी लगा सकते हो। वैसे हमने पानी लगाया है तो इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी लगाते रहते हैं। चाशनी जब लगाते हैं जब हमारे रसगुल्ले खस्ता होते हैं और ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती हमें इसमें चाशनी की लगाने की ज़रूरत होती तब चाशनी लगाते हैं। तो ये हमारे रसगुल्ले बिल्कुल पक रहे हैं, इसको थोड़ी थोड़ी देर पे हम जो है पानी लगाते रहते हैं, क्योंकि ये पकते पकते गाढ़ी हो जाती है और गाढ़ी होने की वजह से ये थोड़ी ऊपर चाशनी में ऊपर रहती है। और जब हम पानी लगा देते हैं चाशनी तुरंत पतली हो जाती है और तुरंत ये चाशनी अब्जॉर्ब कर लेती है। अगर ये बिल्कुल बढ़िया पके हों तो आप चाशनी भी लगा सकते हो, क्योंकि पानी की ज़रूरत अगर इसको ना हो, कभी पानी लगाते लगाते जो है हमारे रसगुल्ले खुल जाते हैं, मतलब ज़्यादा अगर पानी लग जाए तो रसगुल्ला हमारा बिल्कुल खुल जाएगा। उस उस जगह हम चाशनी लगा देते हैं और खुलने की अवस्था हो तो इसमें सूखा खंड भी डालना पड़ता है, क्योंकि तुरंत गाढ़ी हो जाती है सूखा खंड डालने से तो, तो ये तुरंत वहाँ रुक जाती है। तो ये बिल्कुल कंप्लीट है हमारे रसगुल्ले, बिल्कुल पका के हमने कंप्लीट कर दिया है। ये हमारे 12-13 मिनट में हमारे रसगुल्ले जो है अच्छी तरह पक जाते हैं। और उसके बाद में ये हमने पतली वाली चाशनी जो इसमें इसमें हमारा जो है सत्तर परसेंट पानी रहता है और तीस परसेंट शुगर रहता है, जो हमारी दूसरी कढ़ाई वाली ये जिसमें डाल रहे हैं, इसमें सत्तर परसेंट पानी रहता है और तीस परसेंट ही हमारा जो है शुगर रहता है। ये इसमें हम ये डाल देंगे रसगुल्ले और जो जो चाशनी वहाँ नहीं अब्जॉर्ब करती है, ये यहाँ पतली में अब्जॉर्ब करती है, ये सारे डूब जाते हैं। बिल्कुल पतली चाशनी इसमें भर जाती है और इसमें ये डूब जाते हैं पतली बक्खर में। पतली इसको बक्खर कहते हैं हम लोग, इसको पतली चाशनी में ये देखिए बिल्कुल डूब चुके हैं, बिल्कुल इसमें पतली रसा भर चुकी हैं, पतली चाशनी भर चुकी है। उसके बाद में हमने ये देखिए हमने चारों बैचेस बना लिए हैं, हमारे रसगुल्ले बिल्कुल कंप्लीट हैं। आप भी अपने दुकान पे अपने घर में बढ़िया से बना सकते हो।
तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हलवाई वाली वीडियो हमारी आपके पास पहुंचती रहे। वीडियो देखने के लिए thank you so much.